नमस्कार दोस्तों, <clears throat> SANSKAR COACHING YouTube channel में आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SANSKAR COACHING। आज आप लोग के साथ मैं इस वीडियो में बायोलॉजी का एक टॉपिक लाया हूँ जो है जीवाणु। तो चलते देखते हैं अपने टॉपिक पे क्या है ये। सबसे पहले यानी first of all we have to talk about जीवाणु। ये जीवाणु क्या है? सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो जीवाणु, जीवाणु को इंग्लिश में बोला जाता है क्या? बैक्टीरिया। जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया बोलते हैं। अब इसके एक एक पॉइंट करके हम लोग देखते हैं। जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया ग्रीक भाषा के बैक्टीरियम शब्द से लिया गया है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि बैक्टीरिया किस भाषा से लिया गया है, तो किस भाषा से लिया गया है? तो ग्रीक भाषा से लिया गया है। किस भाषा से? ग्रीक भाषा से। पहला क्वेश्चन बनता है बैक्टीरिया किस भाषा से लिया गया है, तो ग्रीक भाषा से। अब बात आता है कि ग्रीक भाषा के किस शब्द से लिया गया है, तो बैक्टीरियम शब्द से लिया गया है। बैक्टीरिया ग्रीक भाषा के किस शब्द से लिया गया है? बैक्टीरियम शब्द से लिया गया है। जहाँ बैक्टीरियम सिंगुलर होता है तथा बैक्टीरिया प्लुरल होता है। अगर आप अंग्रेजी पढ़ते हो, अंग्रेजी ग्रामर, तो अन-, <coughs> तो उसके अनुसार एक रूल है कि कोई भी जो शब्द होता है, अ, ग्रीक भाषा में, उसके अंत में अगर यूएम होता है तो वो सिंगुलर होता है, और सिंगुलर से प्लुरल बनाने के लिए यूएम को हटाकर ए लगा देते हैं। तो यही यूएम के जगह यहाँ पे ए लगा दिया गया है। तो बैक्टीरियम सिंगुलर है और बैक्टीरिया क्या हो जाता है? प्लुरल है। जैसे आप लोग अगर पढ़ते हो कि डाटम, ये डाटम शब्द सिंगुलर है, लेकिन ये जो डाटा हम लोग पढ़ते हैं वो क्या है? प्लुरल है। तो यहाँ से क्लियर हुआ बैक्टीरिया, जीवाणु को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो बैक्टीरिया। जीवा बैक्टीरिया किस शब्द, किस भाषा से लिया गया है? तो ग्रीक भाषा से। ग्रीक <coughs> बैक्टीरिया ग्रीक भाषा के किस शब्द से लिया गया है? बैक्टीरियम। बैक्टीरियम किस प्रकार का अंग्रेजी शब्द है? सिंगुलर। बैक्टीरिया किस प्रकार का अंग्रेजी शब्द है? प्लूरल। चलिए अगला पॉइंट है। अगला पॉइंट में आते हैं कि जीवाणु क्या होता है। जीवाणु एक प्रकार का सूक्ष्म जीव है। सूक्ष्म जीव का अर्थ होता है छोटा-छोटा, बहुत छोटा-छोटा जीव, अर्थात छोटे-छोटे जीव हैं जो हानिकारक एवं लाभदायक, अर्थात अच्छे एवं बुरे दोनों प्रकार के होते हैं। अगर यहाँ बात किया जाए कि जीवाणु क्या है, तो जीवाणु एक प्रकार का सूक्ष्म जीव अर्थात बहुत छोटा-छोटा जीव होता है जो हानिकारक एवं लाभदायक, हानिकारक अर्थात बुरा, लाभदायक अर्थात अच्छा। अर्थात ये नहीं समझना है हम लोग को कि जो बैक्टीरिया है वो सिर्फ हम लोग को हानि पहुंचाता है, लाभ भी पहुंचाता है, जो कि हम लोग आगे के पॉइंट्स में चर्चा भी करेंगे। अब सू-, सूक्ष्म जीव अर्थात छोटे-छोटे जीव, पूछा जाए सूक्ष्म जीव का अर्थ क्या होता है? छोटा-छोटा जीव होता है। सूक्ष्म जीव को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सूक्ष्म जीव को इंग्लिश में क्या बोलेंगे? माइक्रो ऑर्गेनिज्म।
अब बात आती है अगला पॉइंट, सूक्ष्म जीवों का अध्ययन। सूक्ष्म जीवों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो सूक्ष्म जीवों का अध्ययन का विज्ञान जो है वो कहलाता है माइक्रोबायोलॉजी। याद रखना दोस्तों, ये पूछ लिया जाता है आपके एग्जाम्स में, क्या होता है? माइक्रोबायोलॉजी। सूक्ष्म जीवों के अध्ययन के विज्ञान को क्या कहेंगे? माइक्रोबायोलॉजी, या हिंदी में सूक्ष्म जैविकी। क्या बोलेंगे हम लोग? सूक्ष्म जैविकी बोलेंगे, माइक्रोबायोलॉजी या सूक्ष्म जीवी। आगे, सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग होता है। सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए क्या? सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग होता है। अगला पॉइंट, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया, कब किया, ये देखते हैं। तो सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार पोलैंड के वैज्ञानिक एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। यहाँ से दो तीन क्वेश्चंस निकल करके आते हैं आप लोग के लिए। पहली बात कि सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार कौन किया? तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। किसने किया? Antony von Leeuwenhoek. Antony von Leeuwenhoek जो वैज्ञानिक थे वो किस देश के थे? पोलैंड। कहाँ का? पोलैंड का। बात आता है सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार कब हुआ? तो सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। कब हुआ? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। आगे, अब जो सूक्ष्म जीव आखिर छोटे छोटे जीव होते हैं तो उसका भी तो कोई आकार होता होगा, माप होता होगा, तो वो देखते हैं। सूक्ष्म जीवों का आकार माइक्रॉन में मापा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि सूक्ष्म जीवों का जो आकार होता है उसका यूनिट क्या होता है, तो उसका यूनिट होता है माइक्रॉन होता है। क्या होता है? माइक्रॉन। दोस्तों सूक्ष्म जीव अलग-अलग प्रकार के होते हैं, आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो जो माइक्रॉन होता है 0.5 से, याद रखना 0.5 से 80 माइक्रॉन तक के जीवाणु होते हैं। कितना? 0.5 से 80 माइक्रॉन तक के जीवाणु होते हैं। आगे हम लोग देखते हैं सूक्ष्म जीव का आविष्कार, सूक्ष्म जीव की खोज कब हुई? सूक्ष्म जीव तो पहले ही खोज हुए थे, सॉरी, जीवाणु की खोज कब हुई और किसने की? ये तो हम लोग पढ़े कि सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया, जो पोलैंड के वैज्ञानिक थे। आगे पॉइंट है, सोलह सौ तिरासी ईस्वी में अपने दांतों को खुरचन में ल्यूवेनहॉक ने सबसे पहले जीवाणु को देखा था। अगर बात किया जाए कि जीवाणु को सबसे पहले किसने देखा था, तो वही एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने, और अपने दांतों के खुरचन में उन्होंने जीवाणु को देखा था। कहाँ देखा था? दांतों के खुरचन में। तो यहाँ से क्वेश्चन निकलता है कि जीवाणु को सबसे पहले किसने खोजा था या <clears throat> जीवाणु की खोज किसने की, तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। जीवाणु की खोज कब हुई? तो सोलह सौ तिरासी ईस्वी में। सोलह सौ तिरासी ईस्वी में Antony von Antony von Leeuwenhoek अपने ही द्वारा आविष्कार किए गए सूक्ष्मदर्शी से अपने दांतों के खुरचन में जीवाणु को पाया। ये एक बड़ा रहस्यमय कहानी भी है।
परंतु क्या है ना कि उन्होंने इसका नाम जीवाणु रखकर न रखकर जीवांत कहा था। जब अपने दांतों के खुरचन में एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने जीवाणु को देखा था तो उसका नाम जीवाणु नहीं रखा था उन्होंने, सिर्फ जीवांत कहा था, अर्थात छोटे जीवांत का मतलब छोटे छोटे जीव। तो इस तरह से हुआ कि जीवाणु की खोज किसने की, तो एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने किया। कब की? सोलह सौ तिरासी ईस्वी में किया। लेकिन जीवाणु का नाम एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने रखा था नहीं, तो क्या कहा था उन्होंने? जीवांत कहा था। आगे तो जीवाणु का नाम किसने रखा? पॉइंट है, जीवाणु का अध्ययन बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है। जीवाणु का अध्ययन क्या कहलाता है? बैक-, <clears throat> बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है। अगर बोला जाए कि जीवाणु का अध्ययन जिस विज्ञान के तहत का किया जाता है तो उस विज्ञान को कहा, क्या कहा जाता है? बैक्टीरियोलॉजी। जीवाणु का अध्ययन का विज्ञान बैक्टीरियोलॉजी कहलाता है। आगे, जीवाणु एवं बैक्टीरियोलॉजी का जनक किसे कहा जाता है? तो जीवाणु एवं बैक्टीरियोलॉजी का जनक ल्यूवेनहॉक को ही कहा जाता है। जैसे कि ऊपर के पॉइंट में हम लोग पढ़े कि सोलह सौ तिरासी ईस्वी में दांतों के खुरचन में ल्यूवेनहॉक ने जीवाणु को देखा था और जीवांत नाम रखा था, इसलिए जीवाणु का जनक या जीवाणु का पिता, जीवाणु के खोजकर्ता किनको कहा जाता है? ल्यूवेनहॉक को कहा जाता है। बात आती है कि जीवाणु का अध्ययन जिस विज्ञान के तहत किया जाता है उस विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो बैक्टीरियोलॉजी। और सूक्ष्म, ऊपर में देखे थे कि सूक्ष्म जीवों का अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता था? माइक्रोबायोलॉजी कहलाता था। अब है कि जब सोलह सौ तिरासी ईस्वी में जीवाणु को देखा था ल्यूवेनहॉक ने तो जीवांत कहा था, लेकिन नाम किसने रखा था? तो जीवाणु का नाम जीवाणु अठारह सौ उनतीस ईस्वी में एहरेनबर्ग नामक वैज्ञानिक ने रखा था। यानी जीवाणु का नाम जीवाणु कब रखा गया? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। कब रखा गया? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। किसने रखा? एहरेनबर्ग नामक वैज्ञानिक ने रखा। तो दोस्तों बिल्कुल इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जीवाणु की खोज ल्यूवेनहॉक ने की, लेकिन नाम किसने रखा? तो एहरेनबर्ग ने रखा था। अब बात करते हैं जीवाणु की संरचना। किसकी बात करेंगे हम लोग? जीवाणु की संरचना, यानी किस प्रकार से संरचित होते हैं जीवाणु, वो देखना है हम लोग को। तो यहाँ इस पॉइंट में हम लोग ये देखेंगे, पहला पॉइंट है कि पहला पॉइंट में हम लोग देखते हैं जीवाणु प्रोकैरियोटिक एवं एक कोशिकीय होता है। दोस्तों जब हम लोग कोशिका का अध्ययन करते हैं तो कोशिका का अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है ये जानते चलते हैं, साइटोलॉजी। क्या कहलाता है कोशिका का अध्ययन का विज्ञान? साइटोलॉजी कहलाता है। यहाँ से क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि कोशिका के अध्ययन को विज्ञान, अध्ययन के विज्ञान को क्या कहा जाता है, तो साइटोलॉजी। तो दोस्तों जब हम लोग कोशिका का अध्ययन करते हैं तो हम पढ़ते हैं कि कोशिका दो प्रकार के होते हैं, दो भागों में बांटा गया है। इसको ये बाट जो बांटा गया है वो पैर प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक कोशिका में बांटा गया है। तो प्रोकैरियोटिक कोशिका की श्रेणी में वैसी कोशिकाओं को रखा जाता है जो अपूर्ण रूप से विकसित होते हैं और पूरी तरह से विकसित नहीं होते हैं।
तो वही जीवाणु का जो कोशिका होता है प्रोकैरियोटिक होता है, अर्थात पूरी तरह से विकसित नहीं होता है। जैसे स्तनधारी का यूकैरियोटिक होता है क्योंकि पूरी तरह से विकसित होता है, और जब कोशिका के अध्ययन करेंगे तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे भी, लेकिन यहाँ जानना है कि पूरी तरह से जो विकसित नहीं होता है ना, वो प्रोकैरियोटिक कोशिका कहलाता है। तो जीवाणु की कोशिका कैसी होती है? प्रोकैरियोटिक होती है एवं एक कोशिकीय होता है। एक कोशिकीय का अर्थ होता है एक ही कोशिका से जीवन के सभी कार्य को संपादित करना। जैसे अगर हम लोग मानव हैं तो खाने के लिए अलग व्यवस्था अंग तंत्र हैं, पीने के लिए अलग तंत्र, श्वसन के लिए अलग तंत्र, देखने के लिए, हर कार्य करने के लिए अलग-अलग तंत्र हैं। लेकिन ये जो है एक कोशिकीय जीव जो होते हैं उनमें अलग-अलग कार्य करने के लिए अलग-अलग अंग नहीं होते हैं, एक ही कोशिका से सब कार्य संपादित होते हैं। तो बना कि जीवाणु में किस प्रकार का कोशिका होता है, तो प्रोकैरियोटिक कोशिका होता है। जीवाणु एक कोशिकीय होता है या बहुकोशिकीय? तो एक कोशिकीय होता है। आगे, जीवाणु अकेले या समूह में भी पाया जाता है। अगर पूछा जाए कि जीवाणु कैसे पाया जाता है, तो जीवाणु अकेले भी पाया जाता है या समूह में भी पाया जाता है। आगे अगला पॉइंट है, जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया एवं क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि क्या जीवाणु में <coughs> माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, तो नहीं, जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया से एक चीज़ और आप लोग समझते चलेंगे, याद होते चलेगा साथ में, जीवाणु माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कोशिका का पावर हाउस। अब अगर आपसे पूछे कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जीवाणु में नहीं होता है, क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि क्लोरोफिल जो होता है पौध पादपों में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? पादपों में पाया जाता है। और इसी क्लोरोफिल के उपस्थिति के कारण पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर पाते हैं। क्लोरोफिल से एक चीज़ और हम लोग जानते चलेंगे कि <clears throat> क्लोरोफिल जो होता है उसमें किस धातु का आयन पाया जाता है, तो उसमें मैग्नीशियम धातु का आयन पाया जाता है। क्लोरोफिल में किस धातु का आयन पाया जाता है? मैग्नीशियम धातु का आयन पाया जाता है। अब क्लोरोफिल जो होता है पौधों के किस अंग में पाया जाता है, तो पत्तियों में पाया जाता है। पौधों का जो वो रसोई घर किसे कहा जाता है, तो पत्तियों को कहा जाता है, क्योंकि उसी में क्लोरोफिल पाया जाता है। अब पत्तियों के किस भाग में क्लोरोफिल पाया जाता है, तो वो क्लोरोप्लास्ट में पाया जाता है। क्लोरोफिल का रंग कैसा होता है, तो हरा होता है। तो बहुत सारे क्वेश्चन हम लोगों ने किया। आगे का पॉइंट है, अब जीवाणु में जब क्लोरोफिल नहीं होता है तो क्या जीवाणु को पादप समूह में रखा जा सकता है, अर्थात पेड़ पौधों के समूह में? नहीं। जीवाणु क्लोरो जीवाणु क्लोरोफिल न होने की वजह से पादप वर्ग में नहीं आते हैं। अर्थात अगर बात किया जाए कि जीव क्या जीवाणु पादप वर्ग में आते हैं, तो नहीं, क्योंकि इसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है।
आगे है कि क्लोरोफिल की अनुपस्थिति के कारण क्या अब बात आती है कि जब क्लोरोफिल नहीं आता है, होता है इसमें तो वो पोषण की दृष्टि से किस प्रकार के जीव होंगे? तो हम लोग को पता है कि जब क्लोरोफिल नहीं होगा उसमें तो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होगी, और जब प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होगी तो वो स्वपोषी ना होकर क्या होगा, परपोषी हो जाएगा। तो ये देख रहे हैं क्लोरोफिल की अनुपस्थिति के कारण जीवाणु परपोषी होते हैं, जिसके अंतर्गत ये परजीवी, मृतोपजीवी एवं सहजीवी भी होते हैं। अगर यहाँ से क्वेश्चन बना कि जीवाणु जो होता है इसमें किस प्रकार का पोषण होता है, तो परपोषण होता है। किस प्रकार का? परपोषण। और परपोषण के अंतर्गत ये परजीवी भी हो सकते हैं, मृतोपजीवी भी हो सकते हैं, सहजीवी हो सकते हैं भी। आगे है, क्या जीवाणु में केंद्रक होता है? जीवाणु में केंद्रक नहीं होता है, जीवाणु में केंद्रक नहीं होता है, लेकिन डीएनए होता है। पूछा जाए कि क्या जीवाणु में केंद्रक होता है? नहीं होता है। क्या जीवाणु में डीएनए होता है? तो डीएनए होता है। डीएनए का मतलब आप लोग को पता होगा, डीएनए का पूरा नाम क्या होता है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या होता है? डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो यहाँ से पूछा जाए कि डीएनए का पूरा नाम क्या होगा, तो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। आगे है अगला पॉइंट है, क्या जीवाणु में कोशिका भित्ति पाया जाता है? तो हाँ, जीवाणु में कोशिका भित्ति पाया जाता है। अब बात आती है कि कोशिका भित्ति ऐसे तो पादप में होता है, पौधों में कोशिका भित्ति होता है, और पौधों की जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, और सेलुलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है जो काफ़ी कड़ा होता है। <clears throat> लेकिन यहाँ बात है कि जीवाणु में भी कोशिका भित्ति पाया जाता है जो काइटिन का बना होता है। जीवाणु में जो कोशिका भित्ति होता है वो किसका बना होता है? काइटिन का। काइ-, काइटिन भी एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है और वो पॉलीसेकेराइड है। क्या है? पॉलीसेकेराइड है। तो के बात आती है कि क्या जीवाणु में कोशिका भित्ति पाया जाता है? तो हाँ, पाया जाता है। तो जीवाणु की कोशिका भित्ति किस हर कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है? तो काइटिन की बनी होती है। और जो पादपों में जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है? तो वो सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। अब आकार की बात करते हैं तो सूक्ष्म जीवों में सूक्ष्म जीवों में आकार में सबसे छोटा विषाणु होता है, इसके बाद जीवाणु होता है। अगर अर्थात आकार के दृष्टिकोण से देखें तो छोटे छोटे जीव में जो विषाणु होते हैं, जीवाणु होते हैं, प्रोटोजोआ होते हैं, कवक होता है, शैवाल होता है, तो सबसे छोटा विषाणु होता है, उससे बड़ा कौन? जीवाणु होता है। अर्थात सबसे छोटे के क्रम से देखा जाए तो ये दूसरे नंबर पर आता है।
अब बात है कि यहाँ हम लोग ये देखे थे कि जब इसे पादप वर्ग में नहीं रखा गया है तो जो जीवों का जो वर्गीकरण किया गया था <clears throat> वो लिनियस के द्वारा द्विनाम पत्ती दिया गया था, वो दो भागों में बांटा गया था, लेकिन बाद में हिटकर के द्वारा पांच भागों में बांटा गया। वो पांच भागों के अनुसार जीवाणुओं को मोनेरा जगत में रखा गया है। अगर पूछा जाए कि जीवाणुओं को किस जगत में रखा गया है तो जीवाणुओं को मोनेरा जगत में रखा गया है। अब देखते हैं कि जीवाणु के प्रकार, आकार के आधार पर जीवाणु के प्रकार, आकार के आधार पर जीवाणु के प्रकार। तो यह देखते हैं कि आकार के आधार पर जीवाणु चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। पहला जो है छड़ाकार, जिसे इंग्लिश में हम लोग बैसिलस भी बोलते हैं। किस तरह का? बैसिलस। जैसा कि आप लोग पढ़े होंगे कि दही जमाने के लिए लैक्टोबैसिलस जीवाणु काम आता है, तो वो बैसिलस अर्थात छड़ाकार होता है। तो खैर वो आगे हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन पहला क्या है? छड़ाकार या बैसिलस। दूसरा गोलाकार या इंग्लिश में इसको कोकस बोल सकते हैं। तीसरा कोमा के आकार या जिसको विब्रियो बोला जाता है, कोमा का आकार या विब्रियो। चौथा सर्पिलाकार यानी सर्पिल के आकार का। ये तो हम लोग पढ़े कि आकार के आधार पर जीवाणु के प्रकार। फिर हम लोग पढ़ते हैं उपयोग के आधार पर जीवाणु के प्रकार। किस आधार पर? उपयोग के आधार पर। तो उपयोग के आधार पर जीवाणु दो प्रकार के होते हैं। पहला हानिकारक जीवाणु या बुरे जीवाणु, हानिकारक जीवाणु या बुरे जीवाणु। दूसरा लाभदायक जीवाणु या अच्छे जीवाणु, लाभदायक जीवाणु या अच्छे जीवाणु। अब बात करते हैं सबसे पहले हम लोग हानिकारक जीवाणु या बुरे जीवाणु की। तो वैसे जीवाणु जो हमारे शरीर एवं अन्य क्षेत्रों में रोग के कारक होते हैं वे हानिकारक या बुरे जीवाणु कहते हैं। यानी वैसे जीवाणु जो <clears throat> जंतुओं में, मानवों में या पेड़ पौधों में भी रोग के कारण होते हैं, वैसे जीवाणुओं को बुरे जीवाणु या हानिकारक जीवाणु कहा जाता है। अब जंतु में, पादप में और मानव में जीवाणु के कारण कौन-कौन से रोग होते हैं, ये हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर जरूर करना। धन्यवाद।